नमस्कार दोस्तों। दोस्तों ये हाल ही में आप लोगों ने सुना होगा chandrayaan 3 की सक्सेसफुली लैंडिंग हो गई है चाँद के साउथ पोल पे, और ये जो है ये एक ऐतिहासिक मूवमेंट है ISRO के लिए और साथ ही साथ पूरे इंडिया के लिए। अब देखिए, अब chandrayaan 3 की सक्सेस के बाद ISRO यहाँ नहीं रुका है। अब ISRO जो है chandrayaan 4 की तरफ बढ़ रहा है और इस मिशन के लिए हमें खुद सामने से अप्रोच किया है Japan ने। जी देखिए, आप लोगों को पता होगा कि Japan का एक मिशन था जो कि उसने यूए के यूएई के साथ प्लान किया था, जिसका पर्पस था चाँद के साउथ पोल पे सॉफ्ट लैंडिंग कराना। ये जो पूरा मिशन है ये जो है Japan ने प्लान किया था और यूएई का रोवर था उसके अंदर, पर Japan जो है उसका पूरा जो प्लेन है वो जो है वो मिसिंग हो गया था, वो खो गया था स्पेस में कहीं। तो Japan का एक फेलियर साबित हुआ था मून का साउथ पोल पर। अब जो है ISRO ने साउथ पोल पर सॉफ्ट लैंडिंग करा दी है chandrayaan 3 के साथ। तो अब जो है Japan सामने से अप्रोच कर रहा है कि हमें भी अपने साथ कर लो, हमें भी अपने साथ कर लो। तो अब जो है Japan और ISRO, Japan की JAXA और ISRO, ये दोनों मिलकर जो है एक मिशन प्लान कर रही हैं जिसका नाम होगा chandrayaan 4, जिसका अभी तक जो नाम सुनने में आ रहा है, जो लोगों ने बताया है बेसिकली, उसका नाम है chandrayaan 4। अब देखिए, इस chandrayaan 4 का मेन ऑब्जेक्टिव क्या रहने वाला है। अब इस chandrayaan 4 का मेन ऑब्जेक्टिव रहने वाला है मून के पोल्स पर जाना। अब आप लोग कहेंगे हमारा chandrayaan 3 भी तो पोल्स पर ही गया है, साउथ पोल पर बेसिकली, पर मैं कहूँगा कि जो ये मिशन प्लान हो रहा है chandrayaan 4 का, ठीक है, ये जो मिशन है ये बिल्कुल पोल्स पर जाएगा, यानी कि या आइदर साउथ पोल पर जाएगा या फिर नॉर्थ पोल पर जाएगा, ठीक है। यानी कि बिल्कुल जो 90 डिग्री का एंगल बनाता है, जैसे ये हमारा मून हुआ तो यहाँ पे जो है ये देखिए, यहाँ पे ये 90 डिग्री का एंगल बना रहा है और ये जो है ये यहाँ पे भी 90 डिग्री एंगल बना रहा है, तो इस पॉइंट पे जो है लैंड करेगा, इस पॉइंट पे बेसिकली, तो उस पॉइंट पे लैंड करने वाले हैं। ये साउथ पोल भी हो सकता है और नॉर्थ पोल भी हो सकता है। और इस पूरे मिशन का नाम जो है वो LUPEX रखा गया है, L U P E S. LUPEX का मतलब क्या होता है? लूनर पोलर एक्सप्लोरेशन मिशन, ठीक है। मतलब लूनर, लूनर पोलर यानी कि जो मून का पोल है उसको एक्सप्लोर करने के लिए मिशन भेजा जाएगा, भेजा जाएगा, ठीक है। अब देखिए, अब इस मेन ऑब्जेक्टिव आप लोगों को पता चलेगा कि ओवरऑल ये कहाँ जाने वाला है और अब इसका मेन पर्पस क्या है, क्यों जा रहा है ये। तो इसका मेन पर्पस है कि यहाँ पे जो है पानी को देखना। बेसिकली अभी तक सभी लोग पानी पर ही अटके हुए हैं। पानी का मतलब ये है कि जो पानी की जो प्योरिटी देखना और पानी की कितना मात्रा में पानी है यहाँ पे। अब देखिए, ये दोनों, दोनों जो पोल है ना यहाँ पे, तो ये दोनों ऐसे पोल हैं जहाँ पे सनलाइट बिल्कुल भी नहीं पड़ती है। यानी कि आप लोगों को पता होगा कि अगर सनरेज यहाँ से ऐसी ही पड़ेगी ना तो उसे इन्हीं इन्हीं एरियाज में पड़ेगी, यहाँ पे जो है बिल्कुल भी सनरेज नहीं पड़ती है। डार्क साइड है, तो डार्क साइड को एक्सप्लोर करने के लिए ये जो मिशंस हैं इनको भेजा जा रहा है। अब देखिए, अब इस कम अब इस पूरे मिशन में दो एजेंसी शामिल हैं, एक हो गई Japan की JAXA और दूसरी हो गई ISRO. अब दोनों का मेनली काम क्या रहने वाला है, इन लोगों का काम कैसे डिवाइड हुआ है, तो इसका काम ऐसे डिवाइड हुआ है, जो JAXA है जो, जो कि Japan की है, ठीक है, तो इनका काम है ये पूरे रॉकेट को, एक पूरा जो लॉन्चिंग व्हीकल है उसको तैयार करना और साथ ही साथ इसको जो है लॉन्च कराना, अर्थ से, पृथ्वी से लॉन्च करा के स्पेस तक पहुंचा के चांद तक पहुंचा देना, इसका काम ये है। और उसके बाद शुरू होता है काम ISRO का। अब ISRO का काम क्या है? ISRO का काम है लैंडिंग का, यानी कि ISRO जो है लैंडिंग कराएगी प्रॉपर, क्योंकि हम लोगों की एक सक्सेसफुल लैंडिंग हुई है साउथ पोल में, जो कि कोई नहीं करा पाया है। तो इसीलिए जो ISRO को काम दिया गया है, ISRO ने कहा है कि हम जो है लैंडिंग कराएंगे, हम इस चीज़ में बहुत अच्छे हैं और ये जो काम है हमसे अच्छा कोई नहीं कर सकता पूरी दुनिया में, क्योंकि जहाँ हर देश फेल हो गया है लैंडिंग कराने में, chandrayaan 3 का सक्सेस तो आप लोगों को पता ही होगा, जहाँ हर देश फेल हो गया है वहाँ पे जो है ISRO ने बहुत अच्छा काम करके दिखाया है। लॉन्चिंग और बाकी सब चीज़ें तो हर किसी ने कर ली हैं, पर लैंडिंग में ही दिक्कत आ गई। तो ये सबसे टफ काम है वो करने वाला है हमारा ISRO. अब लैंडिंग के बाद अब मेरा कहना यह है कि जो रोवर निकलेगा वो भी हम ही डिज़ाइन करेंगे। तो बेसिकली हमारा काम है लैंडिंग कराना, बाकी Japan वाले जो है वो अपना रॉकेट उड़ाएंगे, ठीक है, चांद पे भेजेंगे, उसके अंदर जो रोवर निकलेगा वो भी जापानीज़ का होगा और जो रोवर जो है वो एक्सप्लोरेशन करेगा वो अपने मतलब ISRO और जो Japan की JAXA इन दोनों के पास आएंगी इन्फॉर्मेशन। तो ये जो चीज़ है ये पूरी पूरी ह्यूमैनिटी मैनकाइंड के लिए इस चीज़ को किया जाएगा। और अभी हालांकि डेट डिसाइड नहीं की गई है कि कब तक इस मिशन को एक तरह से अंजाम दिया जाएगा, पर अभी जो है इसके ऊपर बात चल रही है और फाइनली ये जो चीज़ है ये कंक्लूड निकल के आया है कि ISRO और JAXA ये दोनों एजेंसीज कंट्रीब्यूट करेंगी chandrayaan 4 के लिए। और इस पूरे मिशन में जो Japan है वो खुद अपना जो लॉन्चिंग व्हीकल है उसको लॉन्च करने वाला है। तो उसका जो लॉन्चिंग व्हीकल है वो है एच थ्री। अब देखिए इंडिया का आप लोगों को पता है जी एस एल वी हुआ, पी एस एल वी हुआ, ठीक है, एस एल वी हुआ, तो ये कुछ है इंडिया के है, इंडिया ने खुद बनाया है लॉन्चिंग लॉन्च व्हीकल। और ये जो है एच थ्री ये बेसिकली ये है Japan का। अब देखिए आप एच थ्री को अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये देखिए ये है एच थ्री JAXA, ये ऊपर लिखा हुआ है। अब देखिए ये जो है ये आप कह सकते हैं बिल्कुल हमारा जो मेनली जो हमारा यूज़ होता है कॉमनली जिसको हम लोग यूज़ करते हैं, हम लोग ये जी एस एल वी को बिल्कुल भी यूज़ नहीं करते। जी एस एल वी हम लोग बहुत कम यूज़ करते हैं, बहुत ज़्यादा हैवी लोड को हम लोगों को कैरी करना होता है तो हम लोग जी एस एल वी का यूज़ करते हैं। पर मेनली हम लोग जो यूज़ करते हैं वो करते हैं पी एस एल वी का। तो पी एस एल वी की तरह ही है इनका एच थ्री। अब इसके जो है फोर वेरिएंट आते हैं, आप लोग ये देख सकते हैं, H three thirty S, H three twenty two S, H three twenty two L, H three twenty four L. अब देखिए इस जो मून मिशन में भेजने की ज़्यादा प्रोबेबिलिटी है इसकी, ठीक है, एच थ्री ट्वेंटी फोर एल। इसमें जो है पूरे पूरे चार बूस्टर्स लगे हुए हैं जो कि इसको हाईली पावर प्रोवाइड कराएंगे अर्थ की ऑर्बिट से बाहर ले जाने के लिए। अब इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव है, हम लोग इसको, ये लोग जो है बेसिकली इसको क्यों यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें इन लोगों का कहना है कि ये जो है ईजी ईजी टू यूज़ है, इसको बहुत आसानी से हम लोग यूज़ कर सकते हैं। और दूसरा ये जो है ये बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी भी ऑफर करता है। फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि अगर आप कहें तो इसकी जो कॉस्ट एफिशिएंसी है बहुत कम दाम में ये जो है ये अपने जो मिशन है इसको करते हैं। अब देखते हैं कितने भी कम दाम में करें पर ISRO से तो आप लोग लो बजट में नहीं कर सकते। ISRO का तो एक अलग ही रिकॉर्ड चलता है इन चीज़ों के मामले में, तो उसको तो आप नहीं बीट कर सकते। तो ये जो है इनका कहना है कि ये जो है बहुत ज़्यादा कॉस्ट एफिशिएंस है और साथ ही साथ इसकी रिलायबिलिटी भी काफ़ी हाई है, इसके जो सक्सेस रेट हैं वो भी काफ़ी हाई देखने को मिलते हैं लोगों को।
तो इसीलिए ये जो है ये इस एच थ्री का यूज़ करने वाले हैं, H three twenty four L basically ये है इनका प्रॉपर वेरिएंट। तो इसका जो यूज़ करके ये जो है पूरे अपना रॉकेट को चांद के ऊपर ले जाएंगे और जो अपना रोवर निकालेंगे, तो रोवर से जो है ये अपनी एक एक्सप्लोरेशन करेंगे, वहाँ पे पता करेंगे कि पानी कितने मात्रा में है, क्या किस क्वांटिटी में पानी है, है और साथ ही साथ ये पता करेंगे कि वो जो पानी है क्या वो पीने लायक है भी या नहीं। अब देखिए, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, पिछली जो chandrayaan 3 वाली वीडियो है उसमें मैंने आपको बताया था कि डार्क साइड है, यानी कि जहाँ पे रोशनी नहीं पड़ती है तो वहाँ पे अंधेरा होगा, अंधेरा होगा और अंधेरे में जो चांद के ऊपर जो टेम्परेचर है वो हो जाता है minus two sixty degree Celsius, minus दो सौ साठ के करीब, ठीक है। आप लोग कोई टू फिफ्टी बताता है, कोई टू सिक्स टू फोर्टी बताता है, तो आप लोग इसके जो नियर बाई आप लोग लेके चल सकते हैं। तो माइनस में इतना ज़्यादा, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर हो जाता है, ठीक है। और एब्सोल्यूट ज़ीरो आप लोगों को पता होगा टू सेवेंटी थ्री डिग्री पर होता है, minus two seventy three degree Celsius. तो अब इतने कम टेम्परेचर पे ये जो है रोवर ये सब चीज़ें ऑपरेट करेंगे तो अपने आप में ये जो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा इतने कम टेम्परेचर पे मशीनों का ऑपरेट करना। तो अब आने वाले टाइम में हम लोग देखें कि ओवरऑल किस तरह से Japan और ISRO साथ मिलकर काम करते हैं और क्या Japan ISRO के स्टैंडर्ड के हिसाब से बैठ पाता है। देखिए, मैं कह रहा हूँ Japan ISRO के स्टैंडर्ड के हिसाब से। अब ISRO का जो है एक अलग ही स्टैंडर्ड हुआ है इसके आज के टाइम पे, यानी कि जो आज के टाइम में इस तरह से नासा को लोग देखते हैं उसी तरह से ISRO को भी देख रहे हैं। ISRO का अलग ही क्रेज चल रहा है आज के टाइम पे, जब से chandrayaan 3 की सॉफ्ट लैंडिंग कराई है। तो भी आगे आने वाले फ्यूचर में हम लोग इन दोनों का एक मर्जअप देखेंगे chandrayaan 4 के लिए। तो उम्मीद करता हूँ आप लोगों को कुछ समझने को मिला होगा, नया कुछ जानने को मिला होगा कि आज के टाइम पे क्या रिसेंट डेवलपमेंट चल रही है। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए अगर नए हैं, अभी तक नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब तो। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।